Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता है, ऑल इंडिया का Counseling प्रोसेस चेंज हो चुका है और वो Counseling प्रोसेस आप सब जानते हैं कि अभी second राउंड से राउंड थ्री के लिए अपग्रेडेशन हो गया है ऑल इंडिया में। इसी के अकॉर्डिंग राजस्थान और महाराष्ट्र का भी Counseling प्रोसेस चेंज हो गया है। तो आज हम इस वीडियो में ये देखेंगे कि इसमें क्या-क्या चेंजिंग हुई है। तो सबसे पहले हम राजस्थान स्टेट की बात कर लेते हैं। तो राजस्थान स्टेट में जो सबसे बड़ा चेंज हुआ है वो ये है कि राजस्थान स्टेट का राउंड टू ऑनलाइन होगा। ये पहले ऑफलाइन हुआ करता था, लेकिन इस साल से ये ऑनलाइन होगा। दूसरा बड़ा चेंज ये है कि पहले की तरह ऑल इंडिया में जैसे कि second राउंड में जिस कैंडिडेट ने ज्वाइन कर लिया वो राउंड थ्री में या mop up राउंड में नहीं जा सकता था, लेकिन ऑल इंडिया की तरह ही राजस्थान में भी ये रूल हो गया है कि जिस स्टूडेंट ने राउंड वन या राउंड तक ज्वाइन कर लिया है, अगर वो अपग्रेडेशन करना चाहते हैं तो राउंड थ्री जो ऑफलाइन होगा उस राउंड तक अपग्रेडेशन कर सकते हैं। ऑल इंडिया में भी यही रूल है, बस फर्क इतना है कि ऑल इंडिया का जो थर्ड राउंड है वो ऑनलाइन होगा और राजस्थान का थर्ड राउंड ऑफलाइन होगा। तो ये सबसे बड़ा चेंज है यहाँ पर हुआ है, यानी कि राजस्थान में दो बड़े चेंज हुए हैं। पहला चेंज ये है कि second राउंड ऑनलाइन होगा और दूसरा चेंज ये है कि अभी आप थर्ड राउंड में भी अपग्रेडेशन कर सकते हैं। तीसरा मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि इसमें जो सिक्योरिटी मनी है वो इंक्रीज्ड हो चुकी है। वो वन लाख पहले private कॉलेजेस के लिए हुआ करती थी, अभी यहाँ टू लाख हो गई है। अब मैं आपको इनका प्रूफ दिखाता हूं, इनके चेंजिंग का प्रूफ। तो आप ये देख रहे हैं, इसमें जो ऊपर वाला जो नोटिस देख रहे हैं, ये जो देख रहे हैं ये इंफॉर्मेशन बुलेटिन 2023 का है, यानी ये इंफॉर्मेशन बुलेटिन 2023 का है और इसमें क्लियर लिख रखा है कि round three of state NEET UG medical oblique dental counselling 23 shall be held offline, यानी कि राउंड थ्री ऑफलाइन होगा, ये क्लियरली है। लेकिन अगर हम 2022 का प्रोस्पेक्ट देखते हैं, इंफॉर्मेशन बुलेटिन देखते हैं, तो इसमें क्लियर लिखा है कि राउंड टू स्टेट का है वो ऑफलाइन होगा। तो ये इससे बिल्कुल क्लियर हो चुका है कि जो अभी राजस्थान में second राउंड होगा वो ऑनलाइन होगा और थर्ड राउंड ऑफलाइन होगा, ये बिल्कुल क्लियर हो चुका है। अब हम बात करते हैं कि चेंज में क्या हुआ है। सिक्योरिटी मनी का तो चेंज मैंने आपको बता दिया था। ये इस बार सिक्योरिटी मनी के regarding इस इंफॉर्मेशन बुलेटिन में लिखा गया है कि दो लाख रुपए private की कंडीशन में डिपॉजिट करना होगा। लेकिन पिछले जो प्रोस्पेक्ट था, पिछले साल का जो प्रोस्पेक्ट था, उसमें क्लियर लिखा था कि अगर किसी स्टूडेंट ने second राउंड में ज्वाइन कर लिया है, स्टेट के या ऑल इंडिया के second राउंड में ज्वाइन कर लिया है, वो राजस्थान के mop up में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है। लेकिन इस बार ये रूल नहीं है। ये आप ये जो प्रोस्पेक्ट देख रहे हैं Security money of MBBS BDS course, ये इस साल का प्रोस्पेक्ट है। और forfeiture of fee oblique permissible to student to exercise fresh choice during counselling, ये पिछले साल का नोटिस है। तो इससे क्लियर हो चुका है कि राउंड थ्री होगा वो ऑफलाइन होगा और उसमें अपग्रेडेशन होगा। अपग्रेडेशन के लिए आपको एक प्रूफ और दे देता हूं मैं। ये जो प्रोस्पेक्ट है ये 2023 का प्रोस्पेक्ट है। 2023 के प्रोस्पेक्ट में ये क्लियरली लिखा हुआ है कि जो भी कैंडिडेट्स राउंड वन और राउंड टू के ज्वाइंट कैंडिडेट्स हैं, राउंड वन और राउंड टू के जो ज्वाइंट कैंडिडेट्स हैं, उनका अगर थर्ड राउंड में अपग्रेड नहीं होता है, अगर उनका थर्ड राउंड में अपग्रेड नहीं होता है तो वो फर्स्ट और second की seat को मेरिट पॉइंट तक रिजाइन कर सकते हैं, मेरिट पॉइंट तक रिजाइन कर सकते हैं। इस पॉइंट से ये क्लियर हो चुका है कि आप जो कैंडिडेट राउंड वन और राउंड टू के ज्वाइंट कैंडिडेट्स हैं वो राउंड थ्री में भी अपग्रेड कर सकते हैं। इसमें जो second राउंड तक जो कैंडिडेट जिनको seat अलॉट होगी और ज्वाइन नहीं करते हैं तो उनकी सिक्योरिटी मनी तो फोरफिट हो जाएगी, लेकिन वो राउंड थ्री में फिर से सिक्योरिटी मनी फिल करके पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसमें एक चीज और क्लियर है, क्या क्लियर है? इसमें first round के ज्वाइन कैंडिडेट second राउंड की Counseling में अगर उनको कोई seat अपग्रेड नहीं होती है तो second राउंड का Result डिक्लेयर होने के दो दिन बाद तक first round की seat को छोड़ सकते हैं, नहीं तो उनको second राउंड के रूल्स लागू हो जाएंगे। ये ऑल इंडिया की तरह ही पॉइंट है। इससे भी ये क्लियर हो चुका है कि आपका जो अपग्रेडेशन है वो थर्ड राउंड तक होगा। मैं आपको यहां बता दूं कि अभी जो mop up राउंड था उसको अभी थर्ड राउंड बोला जा रहा है। mop up राउंड शब्द हटा दिया गया है यहां से, राजस्थान से ये mop up राउंड शब्द हटा दिया गया है और ऑल इंडिया से भी ये वर्ड हटा दिया गया है, उसमें भी थर्ड राउंड कर दिया गया है। तो ये बिल्कुल इसमें क्लियर है, ये बिल्कुल ही क्लियर है। इसमें अगर थर्ड राउंड तक कोई कैंडिडेट seat ज्वाइन कर लेता है तो वो आगे वाले राउंड्स में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता। अगर रिजाइन करता है तो भी नहीं कर सकता, यानी कि वो रिजाइन ही नहीं कर सकता। थर्ड राउंड में ज्वाइन करने के बाद रिजाइन नहीं कर सकता। कहने का मतलब राजस्थान के जो second राउंड में रूल फॉलो होते थे वो अभी थर्ड राउंड में रूल फॉलो होंगे। तो ये मैंने सारा आपको प्रूफ बता दिया है। 2022 का भी मैंने आपको प्रोस्पेक्ट दिखा दिया है और 2023 का भी प्रोस्पेक्ट दिखा दिया गया। आप एक बार seat या चॉइस फिल करने से पहले या seat ज्वाइन करने से पहले आप ये इसके राउंड्स का जो प्रोसीजर है वो एक बार जरूर चेक कर लें। हालांकि मैंने ऑलमोस्ट आपको सब कुछ बता दिया है। ये 2023 के राउंड वन राउंड टू के रूल्स हैं। राउंड टू का रूल्स यही है कि ये जो राउंड टू है उसकी seat को राउंड वन की ज्वाइंट seat को राउंड टू के अलॉटमेंट के दो दिन बाद तक छोड़ सकते हैं। राउंड थ्री का भी इसमें दिया गया है कि जिन कैंडिडेट्स को राउंड वन और टू में अगर कोई seat ज्वाइन नहीं होती, कोई seat नहीं मिलती है, वो राउंड थ्री में तो जा ही सकते हैं और अपग्रेड भी इसको आप कर सकते हैं राउंड थ्री तक जो ऑफलाइन होगा। ये पहले का 2022 का प्रोस्पेक्ट है जिसमें राउंड थ्री के बारे में कहीं नहीं कहा गया था, इसमें mop up राउंड के बारे में ही कहा गया था। तो ये क्लियर हो चुका है राजस्थान के लिए। इस प्रोस्पेक्ट से आप प्रोस्पेक्ट पूरा पढ़ लें, जिससे आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि राजस्थान का second राउंड ऑनलाइन होगा ऑल इंडिया की तरह ही, और उसमें रूल यही फॉलो होगा कि जिन कैंडिडेट को first round की seat ज्वाइन कर ली है वो second राउंड अलॉट होने के दो दिन बाद तक छोड़ सकते हैं, ये ऑनलाइन में ही संभव है। इसके बाद में फर्स्ट और second राउंड के ज्वाइंट कैंडिडेट mop up राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, वो mop up राउंड के मेरिट पॉइंट तक अपनी वो seat छोड़ सकते हैं, ये बिल्कुल क्लियर है। तो ये राजस्थान स्टेट का चेंजिंग मैंने आपको बता दिया है, ऑल इंडिया का मैंने आपको पहले ही बता दिया था। अब बात करेंगे महाराष्ट्र स्टेट की। तो महाराष्ट्र स्टेट की मैं आपको बताऊं कि महाराष्ट्र स्टेट में बाकी तो सारे तीनों चारों राउंड ऑनलाइन होते हैं, लेकिन यहां जो अपग्रेडेशन का रूल है वो पिछले साल से चेंज हो चुका है। वो ऑल इंडिया की तरह ही राउंड थ्री में आप अपग्रेड करवा सकते हैं। 2022 से पहले यानी कि 2021 तक महाराष्ट्र के रूल्स अलग हुआ करते थे, एक ही बार registration होता था, उसके बाद आप एक ही बार registration करने के बाद seat को अपग्रेड करते जाते थे। लेकिन 2022 में ये प्रोसीजर चेंज करके ये कर दिया गया था कि first round में registration होगा, सभी चॉइसें भरी जाएंगी, second राउंड में registration नहीं होगा, फिर से फ्रेश चॉइस फिल होंगी, first round फ्री एग्जिट होगा, second राउंड में ज्वाइंट कैंडिडेट आगे के राउंड्स के लिए एलिजिबल नहीं है। लेकिन इस बार चेंज हो चुका है ये, जिन कैंडिडेट ने फर्स्ट और second राउंड में ज्वाइन कर लिया है वो कैंडिडेट थर्ड राउंड में, यहां mop up राउंड का नाम हटा के यहां भी थर्ड राउंड कर दिया है और वो थर्ड राउंड में अपग्रेड कर सकते हैं। ये मैं आपको यहां प्रूफ दिखा देता हूं। ये कैप थ्री के रूल से महाराष्ट्र स्टेट के लिए 2023 के लिए इंफॉर्मेशन बुलेटिन में आप देख सकते हैं। इसमें क्लियर लिखा है कि जो कैंडिडेट कौन कौन से कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है राउंड थ्री के लिए। तो राउंड थ्री के लिए एक तो जिन्होंने राउंड टू में seat ज्वाइन कर ली है और रिटेंशन फॉर्म फिल कर दिया है कि हम आगे पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते, वो स्टूडेंट इसमें एलिजिबल नहीं है। और दूसरे जो ऑल इंडिया के थर्ड राउंड तक ज्वाइन कर चुके हैं, अलॉट हो जिनको seat हो गई है, वो दो प्रकार के कैंडिडेट इसमें एलिजिबल नहीं है। बाकी सारे कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं। इसमें राउंड टू के कैंडिडेट्स, इसमें ये लिखा है रजिस्टर्ड कैंडिडेट जो राउंड वन और राउंड टू में पार्टिसिपेट किए थे और जिनको राउंड वन और राउंड टू में कोई seat अलॉट नहीं हुई, वो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं। इसमें एक लाइन और लिखी हुई है, इसमें कि आप राउंड थ्री में फिर से चॉइस फिल करेंगे, राउंड थ्री के लिए फिर से चॉइस फिल करेंगे। अब इसके लिए एलिजिबल कौन कौन से कैंडिडेट हैं राउंड थ्री के लिए, आप ये देख सकते हैं। इसमें रजिस्टर्ड कैंडिडेट जिसने राउंड वन और राउंड टू में चॉइस फिल नहीं की है वो एलिजिबल हैं। राउंड टू के ज्वाइंट कैंडिडेट लेकिन उन्होंने यानी रिटेंशन फॉर्म फिल नहीं किया है, वो आगे अपग्रेड करना चाहते हैं, वो भी इसके लिए एलिजिबल हैं। ये सबसे बड़ा चेंजेज है यहाँ पर महाराष्ट्र स्टेट के लिए। ये 2022 में ऐसा रूल नहीं था, ये मैं आपको यहाँ बता देता हूँ। 2022 का ये प्रोस्पेक्ट है, इसमें बाकायदा लिखा हुआ है नोट एलिजिबल का देख लेते हैं हम यहाँ। कैंडिडेट mop up राउंड के लिए एलिजिबल कौन कौन से कैंडिडेट नहीं है, जिन्होंने राउंड वन के state quota में पार्टिसिपेट नहीं किया है राउंड टू में, और वो कैंडिडेट जो राउंड टू में ज्वाइंट कैंडिडेट हैं state quota के, state quota seat जिन्होंने राउंड टू में ले ली है, वो पहले महाराष्ट्र स्टेट के mop up राउंड में एलिजिबल नहीं थे, लेकिन अभी एलिजिबल हैं, मैंने आपको ये पहले बता दिया है। तो ये दो स्टेट्स के रूल चेंज हो गए। अब बाकी स्टेट्स के रूल्स का क्या है? बाकी स्टेट्स के रूल बिल्कुल एज it is हैं जो पहले 2022 में हुआ करते थे। UP state, Gujarat state, Haryana state, इसके बाद में बिहार स्टेट, सारे स्टेट जितने भी हैं उन्होंने अपने रूल चेंज नहीं किए हैं। उन्होंने अपने प्रोस्पेक्ट में ये बात लिखी हुई है कि जो भी कैंडिडेट state quota में या all india quota में second राउंड तक ज्वाइन कर लेते हैं वो mop up राउंड में, स्टेट के mop up में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। अब सारे स्टेट्स के जो आपका स्टेट्स है, आप अपने इंफॉर्मेशन बुलेटिन में एक बार ये चेक कर लें कि क्या ये चेंज तो नहीं हुआ है। मोस्टली स्टेट का मैंने आपको बता दिया है, मैंने तकरीबन स्टेट्स का प्रोस्पेक्ट पढ़ के ये सारा सॉर्ट आउट किया है और इसमें Rajasthan & Maharashtra स्टेट के लिए चेंजिंग हुआ है। फिर भी आप अपने स्टेट का इंफॉर्मेशन बुलेटिन एक बार चेक कर लें, जिस स्टेट का अगर कोई चेंजिंग होगा तो मैं आपको जरूर बताऊँगा। आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें, क्योंकि इस प्रकार की ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन हमारे चैनल से मिलती है। कोई किसी प्रकार की अननेसेसरी हम अनाउंसमेंट वगैरह या अपनी तरफ से किसी प्रकार का कुछ भी स्टूडेंट को नहीं बताते हैं, क्योंकि हमारे को व्यूज लेने का कोई लाभ नहीं है, हमारा व्यूज लेने का कोई मकसद नहीं है। हमारा मकसद सिर्फ एक ही रहता है, स्टूडेंट तक ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन सही समय पर पहुँचे ताकि हर एक स्टूडेंट को इसका लाभ हो सके। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, सोशल मीडिया पर शेयर करें, क्योंकि इस प्रकार की चेंजिंग जो Counseling रिलेटेड इंफॉर्मेशन है सारी की सारी हमारे चैनल से मिलती रहती हैं। तो दोस्तों मिलेंगे नई अपडेट के साथ में, आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।